अभी थिएटर में आई फिल्म शैतान, जो एक गुजराती फिल्म वश की रीमेक है और ओरिजिनल फिल्म है जिसका नाम है वश। और मैं आपको बता दूं कि वश कोई भी हॉरर ड्रामा फिल्म नहीं है, ये एक ब्लैक मैजिक और वशीकरण के साथ साथ एक सस्पेंस थ्रिलर फिल्म है, जिसमें एक फैमिली जो ट्रिप पर जाती है फार्म हाउस पर, लेकिन वहां पर एक अनजान आदमी जो उस फार्म हाउस के अंदर आने के लिए एक बहाना बनाता है और फिर वो उस परिवार पर अपना हुक्म चलाता है। देखो शैतान फिल्म जिसमें हमें ड्रामा देखने को मिलता है, लेकिन वहीं पर vash movie रफ और नेचुरल नजर आती है, जिसमें सभी एक्टरों की एक्टिंग बिल्कुल नेचुरल लगती है। और इस फिल्म में janki bodiwala का काम और जिसने इस फिल्म में वशीकरण करने वाले का प्रताप का किरदार निभाया है, इन दोनों ने बाप लेवल की एक्टिंग की है इस फिल्म के अंदर, बिल्कुल रफ और बिल्कुल नेचुरल, जिसे देखते वक्त तुम्हें ऐसा लगेगा ही नहीं कि कोई फिल्म चल रही है। और इस फिल्म को देखने के बाद तुम सुन्न हो जाओगे, क्योंकि इसने इतना ज्यादा डराया है, इतना ज्यादा रुलाया है, जिसे देखकर आपकी आंखें बाहर आ जाएंगी कि कोई इतना दरिंदा कैसे हो सकता है और लड़की पर इतना ज्यादा अत्याचार कैसे कर सकता है। जिसके बाद फिल्म की स्टोरी जैसे जैसे आगे बढ़ती है तो आगे चलकर तुम्हारी और उस फैमिली की फटने लगती है, जहां पर खुद की बेटी किसी और के इशारों पर नाचती है और वो भी अपने माँ बाप के सामने, लेकिन माँ बाप जो कुछ भी ना कर पाए। तो बस इतना सुनकर ही घबरा गए तुम। और जब तुम इस फिल्म को देखोगे तो तुम्हारी फटकर हाथ में आ जाएगी। और जरा सोचो अगर ऐसा तुम्हारी फैमिली के साथ हो जाए तो तुम क्या करोगे। लास्ट में मुझे सोचकर कमेंट में जरूर बताना, क्योंकि प्रताप जो जानवी पर अपना वशीकरण कर देता है और फिर उसे अपने इशारों पर नचाता है, जिसके बाद इस फिल्म की कहानी लगातार हमें बांध कर, डराकर और रुलाकर रखती है, जिसमें आगे अगले ही पल में कब क्या हो जाए किसी को भी कुछ भी समझ में नहीं आता है, ना आपको ना मुझको और ना ही उस फैमिली को। लेकिन इस फिल्म को देखते वक्त डर खौफ इतना ज्यादा होगा कि तुम्हारी रूह तक कांप जाएगी। और इसके बाद जो हमें फिल्म में आगे दिखाया जाता है वो सभी की सभी नेचुरल परिस्थितियां होती हैं, जिसमें कोई भी मनुष्य अपने दिमाग का इतना इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। लेकिन यही हमें शैतान फिल्म के अंदर कहीं ज्यादा हद तक दिखाया जाता है, जैसे आर माधवन से जबरदस्ती कुछ बुलवाना और उसके बाद उसकी आवाज को रिकॉर्ड करना, और तो और ऐसी सिचुएशन में उस ऑडियो को एडिट करना जो शायद ऐसी सिचुएशन में बिल्कुल भी सही नहीं बैठता है, जो हमें शैतान फिल्म के अंदर दिखाया गया है। लेकिन वहीं पर vash फिल्म जो बिल्कुल नेचुरल चलती हुई नजर आती है, और vash movie के अंदर आप एक मिनट भी इधर उधर नहीं देख सकते हो, वो फिल्म आपको इतना ज्यादा बांध कर रखती है। लेकिन शैतान फिल्म में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। शैतान फिल्म कहीं पर बहुत ज्यादा लूज पड़ती हुई नजर आती है, लेकिन वहीं पर vash movie जो आगे कहानी के साथ बढ़ते बढ़ते और भी खतरनाक हो जाती है, जिसमें होने वाली एक एक घटना जो आपको इस फिल्म के साथ कनेक्ट रखने के लिए आपको मजबूर करती है। और इस फिल्म की आगे की एक एक स्टोरी को देखकर आपके पसीने छूटने लगेंगे। यार कसम से आज तक मैंने ऐसा सिनेमा कभी भी नहीं देखा जो हमें vash movie के अंदर दिखाया जाता है। और जब प्रताप आर्या को अपने साथ लेकर उस फार्म हाउस से चला जाता है उसके मम्मी पापा को मजबूर करके। और जब आर्या का पिता उसके पीछे जाता है और तब उसके साथ जो जो होता है, जिस तरीके से उस पर अटैक होता है, वो एक पागलपन है इस vash movie के अंदर। और जब vash movie का एंड होता है तो वो होता है कि जिसकी तो आप कभी कल्पना भी नहीं कर सकते, लेकिन वो ही काम vash movie ने करके दिखाया है। तभी तो vash फिल्म की स्टोरी पर बॉलीवुड वालों ने अपनी फिल्म बनाकर दिखाया है, जिसमें प्रताप जो इस फिल्म में शैतान का किरदार निभाते हैं और जो आर्या पर वशीकरण करके उसे आदेश देते हैं कि जा अपने प्यारे भैया को जान से मार दे। जिसके बाद आर्या जो हैवानों की तरह पागल हो जाती है अपने भाई को मारने के लिए। जिसके बाद जो कहानी हमारी आंखों के सामने आती है वो आपके, मेरे और सभी के रोंगटे खड़े कर जाती है, क्योंकि जो बहन अपने भाई के लिए अभी तक अपनी जान देने को तैयार थी, अब वो ही बहन अपने भाई की जान लेने के लिए पागलों की तरह घूमती है। और इसी आदेश के साथ आर्या को एक और आदेश दिया जाता है जिसमें अगर कोई भी प्रताप की तरफ आगे बढ़ता हो तो जो आर्या के हाथ में चाकू है उसे उसके पेट में आर पार कर देना है, फिर चाहे उसके सामने उसके माँ बाप हो या फिर कोई भी हो। और फिर आगे चलकर इस फिल्म की एंडिंग इस तरीके से होती है कि जिसकी आप इतनी सी भी उम्मीद नहीं लगा सकते हो कि ये फिल्म आगे चलकर इतनी ज्यादा डार्क चैप्टर पर खत्म होगी, जहां पर आर्यन का पिता जो उसे बचाने के लिए जाता है और उस पर कुछ लड़कियां जिस तरीके से प्रहार करती है वो देखने में बहुत ही खतरनाक लगता है, जिसके विजुअल्स भी बहुत खतरनाक और कैमरा एंगल भी बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। जिसके बाद जब आर्यन का पिता जो एंड में फैसला लेता है तो उसे देखकर आपकी रूह आपसे कोसों दूर भाग जाएगी और तुम बोलोगे कि हे भगवान ऐसा कैसे हो सकता है, क्योंकि जिसमें आर्या का पिता उसके साथ ऐसा काम करता है जो शायद कोई दुश्मन भी ना करे अपनी कभी जिंदगी में। लेकिन ये ही vash फिल्म की खासियत है जो इस फिल्म को यूनिक बनाती है। vash फिल्म के यूनिक स्टोरी, हर पल में सस्पेंस, हर पल में डर कि अगले ही पल में कब क्या हो जाए किसी को कुछ पता नहीं होता। और इस फिल्म का एंड ऐसा जो आपकी खोपड़ी फाड़ दे। और अगर आपने shaitaan फिल्म देखी है तो भी आप इस फिल्म को एक बार जरूर देखना, क्योंकि ये फिल्म शैतान का भी बाप है। और इस फिल्म का सबसे लास्ट वाला सीन गॉड लेवल का है, बाप लेवल का है भाई साहब वो सीन। मेरे को आपसे बस इतना ही कहना है कि अगर आपको सिनेमा की दुनिया में कुछ अलग हटकर दमदार फाड़ू और यूनिक कॉन्सेप्ट देखना है तो आप vash movie को बिल्कुल भी मिस मत करना। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। फिर मिलते हैं कल नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। कर दो ना यार, क्या कट जाएगा। Thank you, thank you. कि कोई इतना दरिंदा कैसे हो सकता है कि कोई भी।